दोस्तों, अगर आप electronics के फील्ड पे नए हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देख लेना, या फिर जरा सा भी आप इलेक्ट्रॉनिक में थोड़ा सा भी इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को जरूर देख लेना। मैं गारंटी देता हूं कि आपको 100 में से भाई 80% जरूर सीखने को मिलेगा। हाँ, 30% इसलिए नहीं कह रहा हूं क्योंकि आपको सीखने के लिए प्रैक्टिकल करना भी जरूरी है, लेकिन हाँ, इतना मैं गारंटी देता हूँ कि 80% या आप 90% जरूर सीख जाएंगे। बाकी आपकी जो कैचिंग पावर है वो उस पर डिपेंड करता है। आज मैं आपको smps के बेसिक समझा दूंगा और फॉल्ट के बारे में भी थोड़ा बहुत समझा दूंगा। हाँ, हो सकता है ये वीडियो थोड़ा सा लंबी हो, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इसको मैं और अच्छे तरीके से आपको आ, इसको समझाने की कोशिश करूं। देखिए, इसको स्टार्ट करने से पहले एक सवाल का मैं आंसर देना चाहूँगा जो कि कल मेरे को एक कमेंट किया था, आ, हमारे कोई सब्सक्राइबर ही थे, उन्होंने कमेंट करी थी कि आ, किसी भी सर्किट में कहाँ पर कितनी वोल्ट मिलती है, इसको हमने आ, कैसे फाइंड करना है। देखिए, इस सवाल का हो सकता है ये सवाल आप लोगों के मन में भी ज़रूर आएगा अगर आप लर्नर्स हैं या फिर अगर आप सीख रहे हैं तो। हम किसी भी सर्किट को रिपेयर करते हैं तो उसमें हमने इतनी वोल्ट यहाँ पर मिलनी चाहिए, इतनी वोल्ट यहाँ पर मिलनी चाहिए, हम आपको इस चीज़ में बताते हैं। लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर कितनी वोल्ट मिलनी चाहिए आपको किसी भी सर्किट को देख के? देखिए, क्लियरली एक चीज़ बता दूं, ये जो है हर सर्किट की जहाँ पर जो आईसी लगी हुई है, जहाँ पर जो सोर्स आपको जहाँ पर जितना वोल्ट चाहिए होता है वो आपने समझना पड़ेगा, इस पे आपने अध्ययन करना पड़ेगा, इस पे आपने प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। हम जिस सर्किट पे भी काम करते हैं उसका आपको बता देते हैं, लेकिन आप जिस सर्किट पे काम कर रहे हैं उसके बारे में आपको थोड़ा सा अध्ययन करना पड़ेगा। जैसे आपका CRT TV है, CRT TV में अलग अलग वोल्टेज अलग अलग सेक्शन के लिए जाती है। 110 वोल्ट आपका ये EHT section के लिए चला जाता है और जो है 5 वोल्ट आपकी फ्लैश आईसी की तरफ जाती है और मेन आईसी की तरफ जाती है, और वैसे ही अलग अलग जगह के लिए अलग वोल्टेज जाती है। तो यहाँ पर अलग अलग जगह के लिए अलग अलग वोल्टेज देने का काम ये ट्रांसफार्मर करता है। तो ये तो हमें पता है कि कहाँ, जैसे CRT TV में तो हमें रोज़ प्रैक्टिकल करते हैं तो हमें पता है कि हर CRT TV में 110 वोल्ट बनना चाहिए, नहीं बनता है तो उस पर हम काम करते हैं। तो इसलिए आपको समझना पड़ेगा उस सर्किट को, उस सर्किट पर प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। बाकी एक सर्किट पे आप अगर सीख जाएं तो उसी सीरीज के सभी सर्किट को आप आसानी से रिपेयर कर सकते हैं, वोल्टेज नहीं बन रही तो। और सभी प्रकार के सर्किट में सभी वोल्टेज का बहुत बड़ा महत्व होता है। इस सर्किट में जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारे वोल्टेज लिखी हुई हैं और इन सभी वोल्टेज का कार्ड में कुछ ना कुछ रोल होता है। 12 वोल्ट का अलग काम है, 22 वोल्ट का अलग काम है, 3 वोल्ट का अलग काम है। सभी वोल्टेज का अलग अलग काम होता है। सभी वोल्टेज अलग अलग जगह के लिए जाती है, अलग अलग आईसी को जारी होती है और अलग अलग आईसी को जब वोल्टेज मिलती है तो तब जाके वर्क करती है। ये जरा सा बेसिक्स था, वो आपको मैंने समझा दिया। अब मैं इस smps सर्किट की बात करूंगा। इससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि यहाँ पर जो smps है ना, समझाऊंगा आपको इस सर्किट में, लेकिन आपको लगभग लगभग 12 वोल्ट के जो smps होते हैं, जो जो भी smps की कैटेगरी में आते हैं ना, उनके बारे में अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि ये सभी एक ही तरीके से काम करते हैं। जिनको भी smps सर्किट कहा जाता है ना, वो एक ही तरीके से काम करते हैं। और ये सीआरटी टीवी या फिर सभी में लागू होता है जिसमें ये ट्रांसफार्मर लगा होता है, जिसमें प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्शन होता है, उसमें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अब बात करते हैं हम छोटे सर्किट की, तो छोटे सर्किट में और बड़े सर्किट में कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है। बड़े सर्किट में बड़े आपको कंपोनेंट्स मिलेंगे, रजिस्टर, डायोड, आईसी, कैपेसिटर। वैसे ही छोटे सर्किट में आपको ये जो आईसी है ये छोटे फॉर्म पे मिलेगी, और ये जो डायोड रेक्टिफायर है आपको इसके छोटे एसएमडी फॉर्म पे मिलेगा, और ये आपको ये डायोड और रजिस्टर और ये कैपेसिटर आपको अलग-अलग यहाँ पर उसमें मिलेंगे। बस इतना ही अंतर है, कोई ज़्यादा अंतर नहीं है। इसमें बड़े रूप में होता है, इसमें छोटे रूप में होता है, क्योंकि चार्जेस वगैरह छोटे होते तो हाँ इसमें मिक्स है, किसी किसी में आपको बिल्कुल एसएमडी पे ही मिलेगा। बस आपको समझने की यहाँ पर ज़रूरत है, उस चीज़ पर अध्ययन करने की ज़रूरत है। चलिए आपको समझाता हूँ उसमें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अभी नहीं वीडियो को एंड करने से पहले, बट लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। बहुत मेहनत करता हूँ आप लोगों को सिखाने के लिए, आप लोगों को समझाने के लिए। आ, वैसे तो आ, मैं एक टीचर की भूमिका निभा रहा हूँ, बट यही मैं आप लोगों को आ, जो भी चीज़ें समझाता हूँ वो सच्चे दिल से समझाता हूँ, और मैं कोशिश करता हूँ कि यार जो चीज़ आप लोग समझें वो आ, आपके दिमाग में हमेशा रहे, इसलिए समझाने का तरीका हमेशा मैं डिफरेंट रखने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए लाइक कर दीजिएगा पसंद आए तो। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अब ये सर्किट के बारे में हम दो चीज़ें समझेंगे। पहले तो सर्किट काम कैसे करता है, दूसरा ये जो सर्किट है ये इसमें क्या क्या फॉल्ट्स आते हैं, उनको रिपेयर कैसे किया जाएगा। बेसिक्स में समझा दूंगा, बाकी सभी सर्किट्स में लागू रहेगा। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि यहाँ पर थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है आपको, ये जो इनपुट आउटपुट क्या है। देखिए इनपुट यहाँ से हमें करना है, जो एक कनेक्टर दिया हुआ है यहाँ पर हमारा एसी इनपुट करता है। अगर आपको यहाँ पर कनेक्टर या फिर समझ में ना आए तो इनपुट कहाँ से करना है, तो सिंपल सी बात है, आपको चार डायोड एक साथ लगे हुए कहीं ना कहीं पर मिलेंगे, फ्यूज मिलेगा, चार डायोड मिलेंगे, उसके आसपास जो भी आपको कनेक्टर दिख रहा है वो हमारा इनपुट कहलाएगा। उसमें हमने घर पे जो हमारी एसी वोल्ट आती है, अल्टरनेटिंग करंट जिसको बोलते हैं, जिसमें हम हाथ लगाते करंट लगता है ना, बिल्कुल वही एसी वोल्ट जो घर पे हमारे आ रही है, इसमें इनपुट करनी होती है। अब यहाँ पर क्या होता है, सभी सर्किट हमारे एसी से चलते हैं। अब एसी को फिर डीसी बनाया जाता है इन डायोड्स के द्वारा। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको एक कनेक्टर मिलेगा, वहां पर एसी वोल्ट देनी होती है, उसके बाद जस्ट फ्यूज होता है, कनेक्टर के जस्ट बाद फ्यूज होता ही होता है, क्योंकि फ्यूज हमारे सर्किट को प्रोटेक्ट करता है। कभी सर्किट में कोई फॉल्ट आता है, कभी आईसी खराब हो सकती है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, तो सबसे पहले हमारा फ्यूज उड़ जाता है, क्योंकि वो हमारे सर्किट को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। किसी भी सर्किट में फ्यूज का लगा होना बहुत ज़रूरी है। तो इसके बाद में फ्यूज होता है, फ्यूज के बाद में आ, किसी किसी में तो आपको सीधे डायोड ही देखने के लिए मिलेंगे और किसी किसी में आपको इंडक्टर कॉइल देखने के लिए मिलेगी। ये फिल्टर करने का काम करती है।
स्मूथनेस, जो आपके घर पे एसी आ रही है ना, उसको डायोड तक पहुंचाने से पहले ही वो स्मूथ कर देती है। फिर डायोड उसको डीसी बनाता है, डीसी बनाने के बाद कैपेसिटर को देता है, कैपेसिटर उसको और स्मूथ कर देता है, डीसी को स्मूथ कर देता है। उसके बाद वो जो है जो है आईसी पे जाता है और आईसी उसको जो है ट्रांसफार्मर को सिग्नल देती है और ट्रांसफार्मर उसको आउटपुट में यहाँ पर डायोड्स को देके आउटपुट करता है। ये इसके बेसिक्स है। अब समझेंगे, यहाँ पर एक कनेक्टर के बाद जस्ट फ्यूज लगा हुआ है। फ्यूज के बाद इसको इस तरीके से पलट दूं तो बेटर रहेगा। देखिए ये कनेक्टर का पहले पॉइंट को हम ट्रैक करें, देखिए जूम कर लेता हूँ ताकि आपको समझ में आए। देखिए कनेक्टर का एक पॉइंट है यहाँ पर, ये जो है यहाँ पर से इधर पे जा रहा है, यहाँ पर हमारा इंडक्टर कॉइल लगी है। इंडक्टर कॉइल दो पार्ट में है और एक से हमारा लाइव जाता है, एक से हमारा न्यूट्रल जाता है। और यहाँ पर काफ़ी लोग इसको ट्रांसफार्मर समझते हैं, तो ट्रांसफार्मर आप इसको मत समझिए। ट्रांसफार्मर में आपके जो है अलग सिस्टम होता है, इंडक्टर कॉइल का अलग सिस्टम होता है। ट्रांसफार्मर को वोल्टेज को स्टेप अप स्टेप डाउन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इंडक्टर को इंडक्टर कॉइल को वोल्टेज को फिल्टर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है या बूस्ट करने के लिए बूस्ट कॉइल। कई तरह प्रकार के होते हैं कॉइल भी, एक प्रकार की नहीं कई प्रकार की होती है। जैसे इस सर्किट में इधर भी एक कॉइल लगी हुई है, इस कॉइल का भी अलग काम है। तो यहाँ पर कॉइल का अलग काम होता है, ठीक है। तो ये जो है हमारी फ्यूज के बाद जस्ट कॉइल पे जाएगा, कॉइल पे ये देखिए कॉइल के दोनों पार्ट पे जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर यहाँ से यहाँ, यहाँ से हमारी वोल्टेज गई और ये डायोड्स पे चली गई। डायोड्स पे जाने तक वो एसी रहेगी और फिर डायोड के बाद सीधे वो यहाँ से, यहाँ से पॉइंट से यहाँ पर आई, ये बन गई हमारी डीसी। कैपेसिटर के बाद वो बन गई डीसी। ये देखिए ये डीसी बन गई और कैपेसिटर में प्लस माइनस होता है, इसकी जगह पे हम दूसरा कैपेसिटर लगा ही नहीं सकते हैं। कैपेसिटर भी बहुत प्रकार के होते हैं, सेरेमिक कैपेसिटर होते हैं, अलग अलग टाइप के कैपेसिटर होते हैं। इसकी जगह पे हम इसकी जगह पे हम दूसरे कैपेसिटर को नहीं लगा सकते या अलग वोल्टेज के कैपेसिटर को नहीं लगा सकते, जितनी रिक्वायरमेंट दी गई है वहां पर उतना। अब यहाँ पर देखिए साढ़े चार सौ वोल्ट का जो कैपेसिटर लगा है हमारा, यहाँ पर जो कैपेसिटर है वो इतना ही लगता है। यहाँ पर हम कम वोल्ट का नहीं लगा सकते। कम वोल्ट का क्यों नहीं लगाएं? क्योंकि यहाँ पर जो हमारी एसी वोल्ट हमारी जो आ रही है 220, ये कैपेसिटर में जाने के बाद कैपेसिटर होता है चार्ज और ये बढ़ के यहाँ पर 220 वोल्ट को लगभग ये 300 वोल्ट के समथिंग बना देगा। तो जब भी आप चेक करते हैं, अगर घर पे हमारी 220 वोल्ट आ रही है तो इस सर्किट में, इस कैपेसिटर में ज़्यादा वोल्ट दिखाता है, क्योंकि यहाँ पर वो कैपेसिटर चार्ज हो जाता है और वहाँ पर वो इतना वोल्ट दिखाता है। तो, तो डायोड के बाद जस्ट कैपेसिटर होता है। तो डायोड का काम एसी को डीसी बनाना है। चार डायोड मिलकर एक रेक्टिफायर का निर्माण करते हैं और डायोड का इस्तेमाल ही एसी को डीसी बनाने के लिए किया जाता है। देखिए अगर कोई से सवाल पूछे तो एसी को डीसी बनाने के लिए किस कंपोनेंट का इस्तेमाल किया जाए, तो आप यहाँ पर रेक्टिफायर या चार डायोड या फिर एक ब्रिज डायोड लिख सकते हैं या फिर डायोड का लिख, देखिए डायोड भी कई टाइप के होते हैं। डायोड आपके आ, जेनर डायोड होता है, लाइट इमिटिंग डायोड होता है, और ये जो ये वाले डायोड होते हैं ना, ये भी दो टाइप के होते हैं। ये एक तो हमारे F R S R recovery diode बोलते हैं जिसको, वो होते हैं, एक एक पी एन जंक्शन डायोड बोलते हैं। तो आप इनको simply P N junction diode कह सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, इस डायोड तक हमारी एसी आई और डायोड ने बना दी डीसी, चार डायोड ने मिलकर डीसी बना दी, और डीसी बनाने के बाद उसको सीधे कैपेसिटर पे भेजा फिल्टर करने के लिए। कैपेसिटर ने उसको फिल्टर किया और कैपेसिटर के बाद सीधे वो चला जाता है आईसी पे। तो आईसी पे चला जाता है, देखिए इसको ट्रैक कीजिए, देखिए नेगेटिव, और यहाँ से ये चला गया हमारे आईसी के इस वाली और इस वाली लेग पे, और दूसरा ट्रैक चला गया ट्रांसफार्मर के एक पॉइंट पे। तो ये ट्रांसफार्मर है, इसको बोलते हैं एसएम ट्रांसफार्मर, चोपर ट्रांसफार्मर, चोपर भी बोलते हैं इसको काफी लोग। तो इस पे चला जाता है, इसके बाद यहाँ पर आया और इसके बाद यहाँ पर ये आईसी के साथ ये काम करेगा। और दूसरे पॉइंट को हम ट्रैक करें तो यहाँ पर और यहाँ से यहाँ, ये देखिए आईसी के इस लेग में आ गया। तो ये नेगेटिव चला गया इधर पे और पॉजिटिव चला गया यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या होता है, जब ये आईसी में चला जाएगा तो आईसी इसको है ना, आईसी आईसी का काम क्या होता है, आईसी के अंदर लगा होता है एक मॉसफेट, ये एक मॉसफेट आईसी होती है, और किसी किसी में आपको आईसी की जगह मॉसफेट लगा हुआ भी मिलेगा, किसी में आपको ट्रांजिस्टर लगा हुआ भी मिलेगा। तो यहाँ पर क्या होता है, आई आईसी इसमें फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगी, ठीक है, फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगी। और फ्रीक्वेंसी क्या होती है ना, ये जो ट्रांसफार्मर होता है हमारा डीसी पे काम नहीं करता है, ट्रांसफार्मर कभी भी डीसी पे काम नहीं करता है, ये करता है एसी पे काम। तो आईसी को मिली डीसी यहाँ से, फिर आईसी ने उसको, आईसी के द्वारा उसको फ्रीक्वेंसी मिली, आईसी ने यानी कि आईसी ने एक फ्रीक्वेंसी जनरेट करी और सीधे ट्रांसफार्मर को सिग्नल दिया। तो ट्रांसफार्मर आपने देखा ना एसएमपीएस ट्रांसफार्मर में टुक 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 सा साउंड आता है कभी कभी, आपने सुना होगा, जब आप कहीं पे कनेक्ट ना करें तो उस समय ये साउंड आएगा, बिल्कुल स्विचिंग का साउंड आता है। तो यहाँ पर क्या होता है ना, इस सप्लाई को smps इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये स्विच मोड पावर सप्लाई होती है, इसको SMPS means switch mode power supply कहा जाता है। तो आईसी इसको फिर से एसी बना के फ्रीक्वेंसी जनरेट करके यहाँ पर ये ट्रांसफार्मर को देती है, फिर ये ट्रांसफार्मर उसको स्टेप डाउन करता है, ये ट्रांसफार्मर उसको स्टेप डाउन करता है और यहाँ पर स्टेप डाउन करके अलग-अलग वोल्टेज यहाँ पर बनाता है। जैसे कहीं पर ये इतने सारे पिन ट्रांसफार्मर से निकल रही हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर जैसे मेन बड़ा ट्रांसफार्मर आपने देखा होगा ना, वो भी जैसे स्टेप डाउन कर रहा है, ये भी बिल्कुल वही काम करता है। बस यहाँ पर मेन खेल आईसी का है। तो आईसी जिस हिसाब से फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगी उसी हिसाब से ट्रांसफार्मर ये काम करेगा। कभी-कभी हमारा ट्रांसफार्मर का सब कुछ सर्किट में सही रहता है तो आईसी खराब होने की वजह से सारा वोल्टेज का खेल ही बिगड़ जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि हमारा ट्रांसफार्मर स्टेप डाउन में यहाँ पर करता है और अलग-अलग यहाँ पर पिन है, आपको यहाँ पर one two three four five pin देखने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पर एक होता है हमारा नेगेटिव या ग्राउंड का पिन, जो कि यहाँ पर बीच में निकल रहा है और सभी कैपेसिटर के आ, ये सभी कैपेसिटर के नेगेटिव से वो जुड़ा रहेगा। देखिए इसमें देखिए सभी कैपेसिटर के नेगेटिव से ये लेग जुड़ा रहेगा। ये तो हमारा नेगेटिव बन गया और सभी कैपेसिटर से जुड़ गया। बाकी बचे यहाँ पर एक दो तीन चार, इनमें डायोड्स लगी हुई रहती हैं। और ये जो डायोड होती हैं ये भले ही आपको ब्लैक कलर की डायोड दिख रही होंगी इसी तरीके इसी तरह की, लेकिन ये F R S R diode होती है। ये डायोड आ, हमेशा ट्रांसफॉर्मर के बाद में लगती है। आप किसी भी एस एम पी एस को उठा लो, टीवी के सर्किट में देख लो, वहां पर आ, ये जो ट्रांसफार्मर है ना, इसके जस्ट बाद में सभी लेग्स के साथ ये डायोड अटैच होंगी। बस इन्हीं का सबसे बड़ा रोल है वोल्टेज को बनाने में। अगर ये डायोड सही वैल्यू की ना लगे, अगर ये डायोड खराब हो जाए तो यहीं से वोल्टेज गड़बड़ होती है। तो ये डायोड हमारी रिकवरी डायोड कहलाती हैं या फिर S R S R S R F R diode कहलाती है। S R super fast recovery या फास्ट रिकवरी, इस तरीके से इनको कहा जाता है। ये सभी डायोड्स के बारे में मैंने वीडियो बनाई है, आप उसको देख लेना। तो हर ट्रा, हर ट्रांसफार्मर की हर लेग से वो डायोड अटैच होंगी। इसमें देखिए यहाँ पर ये डायोड अटैच हो रही है और ये डायोड कहाँ से कनेक्टेड है, ये डायोड हमारी यहाँ पर इस कैपेसिटर से कनेक्टेड है जो कि 25 वोल्ट 220 माइक्रोफैराड का है। और ये कहाँ से कनेक्टेड है, इसका जो पॉजिटिव वाला अगर हम देखिए पॉजिटिव वाला इसका हम देखिए यहाँ पर देखिए ये लेग हमारी इस डायोड के साथ कनेक्ट है और ये डायोड हमारी यहाँ से, और इसके बाद इसको ट्रैक करें, इस कैपेसिटर के पॉजिटिव से जा रहा है और यही लेग हमारी यहाँ पर इस कनेक्टर पे जा रही है, जो कि ये कनेक्टर हमारा लगभग 12 वोल्ट आउटपुट करता है। तो ये जो डायोड है हमारी 12 वोल्ट को बना रही है, यानी ये लेग हमारी 12 वोल्ट को बनाने के लिए इस्तेमाल करी गई है। इसके बाद से अगली लेग को पकड़ते हैं, यहाँ पर भी एक डायोड ये लगा हुआ है। इस डायोड को हम ट्रैक करें तो ये डायोड हमारा इस कैपेसिटर के साथ जुड़ा हुआ है। डायोड के जस्ट बाद में आपको कैपेसिटर दिखेगा जो कि यहाँ पर भी फिल्टर करने का काम करेगा। एक तो कैपेसिटर ऊपर प्राइमरी सेक्शन में लगा हुआ रहता है जो कि फिल्टर कर ही रहा है, उसके बाद यहाँ पर सेकेंडरी में भी फिल्ट्रेशन होता है भाई, सेकेंडरी में भी फिल्टर किया जाता है ताकि एस एम पी एस से आपको प्योर वोल्ट बाहर मिले, बिल्कुल प्योर। आपको देखिए सिंपल सी बात है, 12 वोल्ट अगर कभी आपको चाहिए तो आपको एक ट्रांसफार्मर से भी 12 वोल्ट मिल सकती है, एक ट्रांसफार्मर से भी आपको 12 वोल्ट मिल सकती है, एक ट्रांसफार्मर भी आपको 12 वोल्ट दे सकता है। इसमें आप एक रेक्टिफायर लगा लो, 12 वोल्ट मिल जाएगा। तो एस एम पी एस का निर्माण क्यों गया भाई, जब आपको 12 वोल्ट एक ट्रांसफार्मर से ही मिल रहा है? तो एस एम पी एस का निर्माण इसलिए किया गया। देखिए ट्रांसफार्मर में क्या होता है, जब वोल्टेज बढ़ेगी घटेगी बढ़ेगी घटेगी तो आउटपुट भी गड़बड़ा जाएगा। ट्रांसफार्मर में कोई वो नहीं है, लेकिन एस एम पी एस में क्या होता है कि वहां पर अगर वोल्टेज बढ़ेगी घटेगी, आपके घर में अगर वोल्टेज घट भी रही है ना, तो आपके आउटपुट में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, आउटपुट आपको फिक्स बना के देगा। तो एस एम पी एस इसीलिए इसीलिए इस एस एम पी एस का निर्माण किया गया। आप पुराने एडेप्टर देखोगे ना, उसमें 12 वोल्ट वगैरह के लिए आपको ट्रांसफार्मर मिलता था, बट अब एस एम पी एस वाला सिस्टम आ गया है तो इसमें आपको आउट घर पे आपका कम वोल्टेज भी रहेगी ना, तो आउटपुट में आपको फिक्स वोल्ट ही मिलेगा, कोई भी इसमें कोई वो नहीं है। और यहाँ पर आप एस एम पी एस में ट्रांसफार्मर के लिए क्या होता है, ट्रांसफार्मर में क्या होता है ना, जैसे आपको पाँच एम्पियर आउटपुट भी चाहिए ना तो पाँच एम्पियर भी आउटपुट चाहिए होता तो ट्रांसफार्मर बड़े साइज का इस्तेमाल करना पड़ता था। लेकिन एस एम पी एस एक यहाँ पर एक आईसी के द्वारा ही आपको एम्पियर बढ़ा के इन कंपोनेंट्स को मॉडिफाई करके एम्पियर बढ़ा के दे दिया जाता है। यानी कि आपको ज़्यादा एम्पियर के लिए ट्रांसफार्मर लेने की जरूरत नहीं है। आप सौ रुपये की एस एम पी एस ले लो, आपको वहीं से आपको पाँच वोल्ट दस एम्पियर, पाँच वोल्ट बीस एम्पियर बना के वो दे सकता है। तो इतना अंतर होता है ट्रांसफार्मर और एस एम पी एस में। तो ये होता है। अब हम कैपेसिटर पे दोबारा से आते हैं, मा, माफ़ कीजिए, इस पे दोबारा से आते हैं। तो ये जो लेग है हमारी इसका, इस डायोड से कनेक्टेड है और ये जो डायोड है हमारी कहाँ पे जा रही है, इस कैपेसिटर पे जा रही है और ये कैपेसिटर हमारी इधर से कनेक्टेड है, इस वाले से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है चौबीस वोल्ट। तो जब भी चौबीस वोल्ट में प्रॉब्लम आती है तो हम इस डायोड या फिर उससे जुड़े हुए कैपेसिटर को हम देखेंगे, ठीक है, इससे जुड़े हुए कैपेसिटर को हम देखेंगे। जब भी बारह वोल्ट में यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है तो उससे जुड़े हुए हम डायोड और कैपेसिटर को देखेंगे। जैसे आ, सिंपल सी बात है, और हर ये डायोड, जैसे ये बड़ी डायोड है, ये बड़ी डायोड का भी अब दिखाऊं, ये लेग से ये बड़ी डायोड कनेक्टेड है और ये जो डायोड है यहाँ पर इस कैपेसिटर से कनेक्टेड है यहाँ पर, और ये जो लेग है यहाँ से यहाँ तक कॉइल यहाँ पर लगाई गई और इसको फिल्टर किया गया है कॉइल के द्वारा। इसके बाद ये ये जा रही है हमारी कहाँ पर, इस लेग में। ये लेग हमारी कितना पाँच वोल्ट बनाती है। तो जैसे पाँच वोल्ट बनाती है, इसी के बाद इसी के बाद इस लेग में एक डायोड लगा दिया जाता है यहाँ से यहाँ तक, उसके बाद यहाँ से यहाँ तक एक डायोड लगाया गया है, उसके बाद ये तीन वोल्ट बनाती है। यानी कि पाँच वोल्ट के में भी दो डायोड और लगा के तीन वोल्ट बना दी है। जैसे पाँच वोल्ट और तीन वोल्ट में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो इस बड़े वाले डायोड को और इसके जस्ट बाद में लगे कैपेसिटर को देखा जाता है। जब भी इन वोल्टेज में जो थोड़ी सी भी प्रॉब्लम मिलती है तो यहाँ पर इन दोनों को देखा जाता है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि प्राइमरी और सेकेंडरी जो पार्ट हैं ये अलग अलग हैं। ये देखिए, एक लाइन में खींच देता हूँ। देखिए ये प्राइमरी सेक्शन हो गया, ये सेकेंडरी सेक्शन हो गया। प्राइमरी वो जहाँ पर एसी 220 वोल्ट जाती है, सेकेंडरी वो जहाँ से हमने आउटपुट लेनी है। इसके बीच में आपको बिल्कुल ये अलग अलग पार्ट दिख रहे होंगे। इन दोनों को, इन दोनों के बीच में एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। असली खेल ट्रांसफार्मर का है। और इसके बीच में आपको एक और कंपोनेंट देखने के लिए मिलेगा, वो है एक ऑप्टो कपलर, जो कि सेकेंडरी से ही जैसे प्राइमरी काम करता है, उसके बाद सेकेंडरी अगर सही रहेगा, उसके बाद ये जो ऑप्टो कपलर है ना, ये फोटो कपलर भी बोलते हैं काफी लोग इसको, ये ऑन होगा और ये इसको आईसी को सिग्नल देगा। ये देखिए आईसी पे ये कनेक्टेड है, आईसी के लेग पे ये ऑप्टो कपलर की पिन यहाँ पर इस, इसमें और इसमें जुड़ा हुआ है, इसमें और इसमें ऑप्टो कपलर यहाँ पर जुड़ा हुआ है। ऑप्टो कपलर दो कंपोनेंट से मिलकर बना हुआ होता है, फोटो ट्रांजिस्टर और I R L E D. इसके अंदर दो कंपोनेंट हैं, एक ट्रांजिस्टर भी है और एक एलईडी भी है। एलईडी वाला पार्ट यहाँ पर सेकेंडरी सेक्शन में होता है। इसके अंदर ये दो लेग हमारी एलईडी की हैं और ये हमारी ट्रांजिस्टर की है। ट्रांजिस्टर का जो बेस वाला है इसके अंदर है। जैसे एलईडी अंदर जलती है, बेस पे पड़ती है तो एक्टिव होकर आईसी को सिग्नल देता है। अगर इसका सेकेंडरी सही होगा तो यहाँ पर ये प्राइमरी को सिग्नल देगा। कभी कभी ये ऑप्टोकपलर इसीलिए लगाया गया है कि इसका यहाँ का जो सिग्नल है उसको दे सके। तो इस फ्रीक्वेंसी बिल्कुल ऐसे काम करता है, ये ऐसे काम मतलब मिल के काम करते हैं। ये ऑप्टोकपलर प्राइमरी और सेकेंडरी को आपस में सिग्नल देकर ये इस तरीके से काम करवाता है। तो कभी-कभी ऑप्टोकपलर की प्रॉब्लम होने की वजह से भी हमारे जो ये वोल्टेज का ना वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ जाता है। ऑप्टोकपलर कैसे चेक होता है, वही शॉर्ट वगैरह हो तो इस इस जगह पे अगर शॉर्ट होता है तो इन दोनों लेग पे बीप करके मारता है। तो इस सर्किट के बारे में कुछ चीज़ें आपको मैंने बता दी। हाँ, कुछ वोल्ट अब आपको फॉल्ट्स के बारे में समझाता हूँ थोड़ा सा। देखिए, कभी भी आपके सर्किट में अगर आउटपुट वोल्टेज में थोड़ा सा भी प्रॉब्लम आ रही हो तो यहाँ पर सबसे पहले तो देखो कि कौन सी वोल्टेज आपकी प्रॉब्लम कर रही है। तो अगर आपकी पाँच वोल्ट की थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हो तो पाँच वोल्ट में जो भी आपको डायोड और कैपेसिटर मिले तो उस पर काम करो, उसको चेंज करके देखो। ये पाँच वोल्ट की पिन है, यहाँ पर इसको ट्रैक करो तो यहाँ पर देखिए इधर से इधर तक, और यहाँ पर एक एक तो कॉइल लगी हुई है, कॉइल को चेक करो, कॉइल अगर कंटिन्यूटी मार रही है तो बिल्कुल सही है। और इसके बाद यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि हमारा सबसे ज़्यादा माइक्रोफेट का होता है, हज़ार माइक्रोफेट का। अगर ये फूल गया, फट गया तो हमारा पाँच वोल्ट और तीन वोल्ट को प्रॉब्लम दे सकता है। तो यहाँ पर कैपेसिटर को चेंज करके देखो, अगर फिर भी कोई दिक्कत का सॉल्यूशन, कोई प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है तो इसके बाद में लगे यहाँ पर ये माफ़ करना, यहाँ पर लगे इस, यहाँ पर इसके जस्ट बगल में लगे इस, यहाँ से यहाँ तक जो डायोड लगा हुआ है, सबसे बड़ा डायोड, उसको आपने चेंज, एस आर तीन सौ साठ यहाँ पर लगा हुआ है, सुपर फास्ट रिकवरी तीन सौ साठ, ठीक है, तीन एम्पियर का डायोड होता है। तो तीन सौ साठ जो इसमें नंबर है उसका जो पहला डिजिट है थ्री, तो वो एम्पियर को दर्शाता है। अगर एफ आर दो सौ, एफ आर एक सौ सात या एफ आर दो सौ सात है तो एक सौ सात अगर है तो पहला जो डिजिट है एक, वो एक एम्पियर को दर्शाता है। अगर दो सौ सात है, इसका डिजिट जो पहला वाला दो, वो दो एम्पियर को दर्शाता है, ठीक है, पहला वाला डिजिट दो एम्पियर को दर्शाता है। तो यहाँ पर ये हमारा तीन एम्पियर का है, तो इसमें आप इसको चेंज करके देख लेना, वोल्टेज जो हमारी प्रॉब्लम करिए ना वो हंड्रेड वन परसेंट सोल्यूशन उसका हो जाएगा। अब यहाँ पर अगले वाले जो वोल्टेज है एक और समझा देता हूँ, बाकी आपने ट्रैक खुद करना है। जैसे जैसे हमारा बारह वोल्ट प्रॉपर नहीं बन पा रहा है तो बारह वोल्ट पे हमारा जो है तीसरे नंबर का बारह वोल्ट का है, ये है बारह वोल्ट का। तो यहाँ पर जो हमारा डायोड लगा हुआ उसको हमने चेक करना है। यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक एक डायोड लगा हुआ है, ये इस डायोड को एक बार चेंज करके देख लेना। अगर डायोड को चेंज करके भी नहीं होता है तो वहीं पे बीच में आपको कैपेसिटर भी देखने के लिए मिलेगा। बारह वोल्ट में यहाँ पर एक कैपेसिटर देखने के लिए मिल जाएगा। ये बारह वोल्ट में भले आपको यहाँ ना मिले, लेकिन इस तरफ को यहाँ पर तो कैपेसिटर कहीं नहीं है, लेकिन नीचे वाले ट्रैक को देखो तो यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है, ये वाला, इस कैपेसिटर को चेंज करके देख लेना, ठीक है। ये तो रही आउटपुट वोल्टेज की प्रॉब्लम। अगर आपके सर्किट में आपका फ्यूज उड़ा हुआ आपको मिलता है तो फ्यूज अगर उड़ा हुआ मिलता है तो जो जो कंपोनेंट्स खराब हो सकते हैं उनके बारे में थोड़ा सा बता दूं। देखिए फॉल्ट तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन क्या क्या हो सकता है ये आपको बताता हूँ। आपकी चारों डायोड में कोई दो डायोड शॉर्ट हो सकती हैं या चारों डायोड आपकी शॉर्ट हो सकती हैं, तो डायोड को भी चेक कर लेना। डायोड को चेक कैसे करते हैं इसका भी वीडियो बना है। फिर भी आपको बता दूं, कोई भी डायोड कंटिन्यूटी मोड में बीप नहीं मारनी चाहिए, डायोड मोड में बीप नहीं मारनी चाहिए। डायोड अगर बीप कोई भी मारती है तो उसको रिप्लेस करके देख लेना। हाँ, पहले तो डायोड का फॉल्ट आता है, फिर आता है कैपेसिटर का। कोई भी कैपेसिटर जब अगर शॉर्ट हो जाए, कोई भी कैपेसिटर आपका बीप नहीं मारना चाहिए। अगर शॉर्ट हो जाता है तो कैपेसिटर शॉर्ट होने की वजह से भी हमारा फ्यूज उड़ जाता है। कैपेसिटर डायोड बिल्कुल सही है, फिर भी फ्यूज हमारा बार बार उड़ रहा है तो हमारी आईसी एक बार चेंज करके जरूर देखें। आईसी के ऊपर नंबर लिखा होता है, उस आईसी को एक बार चेंज जरूर करना है। वाइपर बाईस नंबर की आईसी है, यहाँ पर देखिए V I P V I P E R two two A, इस नंबर की आईसी आप इसमें लगा लें, बिल्कुल प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा। आईसी आपको मार्केट में 10 से 15 रुपए मिल जाएगी। आपके यहाँ इस आईसी का प्राइस कितना है बताना जरूर कमेंट करके। तो इस नंबर की आप आईसी डालें, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा। देखिए एक चीज़ आपको बता देता हूँ, जब भी यहाँ पर आपको कंटिन्यूटी डायोड और कैपेसिटर पर कंटिन्यूटी बीप आती है ना, तो आप सबसे पहले आईसी को ही निकाल के अलग कर लें, क्योंकि आईसी के शॉर्ट होने की वजह से, क्योंकि आईसी की लेग हमारी कैपेसिटर और डायोड से जुड़ी हुई रहती है। देखिए कैपेसिटर के प्लस माइनस से हमारी आईसी की दो लेग जुड़ी हुई रहती है, एक ये वाली और दूसरी ये वाली। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये एक ट्रांसफार्मर ये आया यहाँ पर, ये देखिए ये नेगे-, ये पॉजिटिव पार्ट इधर पे आया, यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक ट्रांसफार्मर के ही अंदर की कॉइल यहाँ तक इसको कंप्लीट कर दिया सर्किट को, तो ये आईसी के इधर पे आ गया और सेकंड वाला यहाँ से आ गया और यहाँ पर आके आईसी के एक तो इस लेग पे जुड़ गया, दूसरा आपके आईसी के, आईसी के नहीं बल्कि ऑप्टोकपलर पे जा रहा है। तो आईसी के ये वाला जो दूसरा पार्ट है आईसी के यहाँ से यहाँ से होते हुए इधर से इस लेग पे जुड़ गया इस तरीके से। तो आईसी क्या होता है ना, प्लस माइनस आईसी का शॉर्ट हो जाता है तो आईसी सीधे कैपेसिटर और इसके पॉइंट में भी शॉर्टिंग देने लगती है, कभी-कभी ऐसा हो जाता है। तो आप आईसी निकाल के देख लेना, अगर प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको लगे कि आप शॉर्टिंग नहीं मिल रही है तो आईसी चेंज करके देख लेना। तो ये रहा भाई, कुछ कुछ फॉल्ट्स बता दिए, बाकी तो भाई जो फॉल्ट आते रहेंगे वो आपको बता दूंगा। I hope कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी या फिर कुछ भी सीखने के लिए मिलेगा, कुछ भी अगर सीखने के लिए मिलेगा तो भाई लाइक कर देना, कमेंट करके आप बता सकते हैं जो भी पार्ट आपको इस वीडियो का अच्छा लगा। और वैसे ही इसमें भी होता है, इस सर्किट में भी ऐसे ही होता है, तो इसमें भी बिल्कुल वैसे ही अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर देखिए फ्यूज इसमें ये वाला ना लगा के एक रजिस्टर वाला लगा दिया है, ये भी फ्यूज का काम करता है, 10 ओम्स का रजिस्टर होता है। इसके बाद देखिए ध्यान से देखें, ये दो पॉइंट हमारे एसी के, यहाँ पर एक फ्यूज के माध्यम से ये, ये देखिए ये सीधे हमारे डायोड पर गया है, डायोड उसको एसी को डीसी बनाएगा और डीसी बना के यहाँ पर एक कैपेसिटर एक लगा दिया गया है, जो कि यहाँ पर एक बड़ा वाला कैपेसिटर है। इसके दोनों पॉइंट्स में हमारे डायोड का दो लेग जुड़ा है। उसके बाद सीधे ये कैपेसिटर, कैपेसिटर का दो लेग हमारा प्लस माइनस यहाँ पर आईसी को चला जा रहा है। देखिए ये आईसी पे चला गया, मेन आईसी है इसकी, और यहाँ से ये देखिए यहाँ से इस ट्रांसफार्मर पे चला गया, ये देखिए ट्रांसफार्मर के बाद में होते हुए आईसी पे चला गया। इसके बाद यहाँ पर ये ट्रांसफार्मर पे जो ये है लगा हुआ चार लेग ट्रांसफार्मर की, चार ही लेग होंगी आपको, दो इधर पे दो इधर पे मिलेंगी। दो हमारी यहाँ पर मेन होती है, दो इसके साथ में काम करती है, ठीक है, फीडबैक के लिए काम करती है दो। तो चार लेग यहाँ पर दी गई हैं। उसके बाद ये ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी सेक्शन है, जिसमें आपको सेकेंडरी में दो ही लेग मिल रही है, क्योंकि ये सिर्फ पाँच वोल्ट आउटपुट के लिए है। जब ट्रांसफार्मर में आपको आउटपुट में अलग-अलग लेग देखने के लिए मिलती है तो अलग-अलग आउटपुट करता है। ये सिर्फ पाँच वोल्ट आउटपुट करता है, तो दो ही लेग देखने के लिए मिलेंगी। इसके बाद ये आईसी से कनेक्टेड है और यहाँ से आउटपुट कर रहा है। ये इसका सेकेंडरी सेक्शन है, इतना सा ये, इतना सा सेकेंडरी सेक्शन है, बाकी ये प्राइमरी सेक्शन है। बस काम वैसे ही कर रहा है, बस आपको समझने की देरी है और समझना आपको पड़ेगा, क्योंकि भाई काम करना है तो समझना तो पड़ेगा ही। ये सभी smps की बात है, ठीक है। इसमें ऑप्टोकपलर आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा, इसमें ऑप्टोकपलर देखने के लिए मिलेगा बड़े सर्किट्स में, ठीक है। तो भाई ये वीडियो यहीं पे एंड करता हूँ। अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, नहीं आए तो दो बार डिसलाइक कर देना। टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।